हेलो एवरीवन, इफ का उपयोग करना हम लोग सीख रहे हैं। किस तरह से इफ का प्रयोग करते हैं अलग-अलग चीज को आइडेंटिफाई करने के लिए। अब देखिए, ये एक हम लोग आपको पास स्टूडेंट्स का एक हम लोग चार्ट निकालने जा रहे हैं और उसे अपने नोटिस बोर्ड पर टांगना है। जो फेल रहेंगे उनका नाम नहीं आएगा और जो पास रहेगा सिर्फ उन्हीं का नाम इस चार्ट में रहना चाहिए। तो ऐसा चार्ट कैसे बनेगा, ऑटोमेटिक बन जाए। हमारे यहाँ जो ये जो डाटा है ये करीब 2000 स्टूडेंट्स का डाटा है या 20000 स्टूडेंट्स का डाटा है, तो सभी को सेलेक्ट करना ये मुश्किल काम है। ऑटोमेटिक एक बार में हमारे को ये आइडेंटिफाई हो, तो इसके लिए हम लोग लगाएंगे if formula. देखते हैं if formula का शानदार उपयोग इजी वे में। इक्वल टू सिंबल दिए, उसके बाद हम यहां भी ये जो फंक्शनल जो बार है इसमें हम यहाँ ड्रॉप डाउन मेनू से इफ को खोज सकते हैं। अगर इसमें इफ है तो क्लिक कीजिए इफ, हमारा फंक्शन आर्ग्यूमेंट्स का विंडो आ गया। अब इस विंडो का उपयोग करना तो आपके लिए बाएं हाथ का खेल है, आपने सीख चुका है हमारे पूर्व के क्लास में। चलिए देखते हैं फिर से क्या करेंगे। लॉजिकल टेस्ट में सबसे पहले क्या करेंगे, किसके अनुसार, तो ये इस सेल्स के अनुसार है ना, डी थ्री, डी थ्री है ना, डी थ्री के अनुसार इसे जो मार्क्स आए हैं हिंदी में वो क्या है, यदि ग्रेटर देन या इक्वल टू, यदि इनका मार्क्स 40 से ज्यादा हो, ठीक है, तब ये पास है और तब इनका नाम शो होना चाहिए, ठीक है। तो वैल्यू इफ ट्रू, तो इनका नाम यहां पर प्रिंट आएगा, ठीक है, इस सेल में इनका नाम यहां प्रिंट आएगा। तो मैं यहां क्या करता हूं, इसके नाम पर सी थ्री कॉलम में क्लिक किया, ठीक है, तो सेम नाम यहां प्रिंट हो जाएगा। कहां जाके क्लिक किया था, वैल्यू इफ ट्रू में, वैल्यू इफ ट्रू में कर्सर ड्रॉप करके मैंने सिर्फ सी थ्री पर क्लिक किया। अब ये नाम यहां क्या आएगा, पास स्टूडेंट्स में प्रिंट आएगा, यदि नंबर इन्होंने हिंदी में 40 या 40 से ज्यादा लाया है तो। और अगर नंबर 40 से कम है, वैल्यू इफ फॉल्स, ये कंडीशन फॉल्स हो जाए तो आपका क्या रहेगा, ब्लैंक रहेगा, कुछ नहीं, फेल भी नहीं लिखेगा, कुछ नहीं लिखेगा, शांत रहेगा। इसके लिए क्या करेंगे, डबल कोट को हम लोग दो बार टाइप करेंगे। देखिए दो बार टाइप है ना, बिना स्पेस के, स्पेस बिना दिए हुए, ओके। और उसके बाद ओके क्लिक करेंगे, फॉर्मूला हमारा पुट हो गया इफ का। अब सिर्फ ब्लैक प्लस से दो बार क्लिक कीजिए, देखिए जो जो स्टूडेंट्स को, जिन जिन स्टूडेंट्स ने पास किया उनका नाम यहाँ आ गया, जो जो स्टूडेंट्स फेल हैं उनका नाम नहीं है। अब इस चार्ट को हम लोग आसानी से प्रिंट कर सकते हैं, है ना, कि कौन-कौन स्टूडेंट्स पास हैं और फेल हैं, उन्हें हमारे को नाम प्रिंट करने की आवश्यकता नहीं है। So simple, thank you.